Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की इस वीडियो में थाउजेंड ज्योग्राफी क्वेश्चन की जो हमारी सीरीज चल रही है उसका सेवेंथ पार्ट आज हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी के क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में बार-बार रिपीट होते हैं, मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चंस, वो आज हम कवर करेंगे। अगर आपको eBooks बाय करनी हो तो हमारी वेबसाइट रहेगी Ravi books P D F dot com के नाम से। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके हमारी वेबसाइट पे विजिट करके eBooks को डायरेक्टली बाय कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which is the largest ocean in the world. तो विश्व का जो सबसे बड़ा महासागर है वो कौन सा है? तो ये तो बेसिक क्वेश्चन हो जाएगा, इसमें हमारा करेक्ट आंसर पैसिफिक ओशन रहेगा। पैसिफिक ओशन दुनिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट ओशन आपका हो जाएगा। अब अगर पैसिफिक ओशन की बात करी जाए तो इसका टोटल एरिया कितना है, तो टोटल एरिया इसका 63.8 मिलियन स्क्वायर माइल्स का रहेगा और ये दुनिया का सबसे बड़ा ओशन माना जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा ओशन रहेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, पैसिफिक ओशन दुनिया का सबसे बड़ा ओशन है। Which Indian state is home to the Kaziranga National Park known for its one horned rhinos? तो आप सबको पता ही है कि जो दुनिया के सबसे ज्यादा वन हॉर्न्ड राइनोज हैं वो हमारे कौन सी स्टेट के काजीरंगा नेशनल पार्क में लोकेटेड हैं, किस काजीरंगा नेशनल पार्क में हैं आपके। तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हमारा आसाम हो जाएगा। आसाम का जो नेशनल पार्क रहेगा काजीरंगा नेशनल पार्क, इसमें दुनिया के one third one horned rhinos आपके रहेंगे। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार आपका रिपीट होता है। अगर काजीरंगा नेशनल पार्क की बात करी जाए तो ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है आसाम स्टेट में, जिसमें वन हॉर्न्ड राइनोज के लिए काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है। और भी कुछ जानवर रहेंगे यहाँ पे, वाइल्ड लाइफ एनिमल्स रहेंगे, जिसमें टाइगर हो गया, एलिफेंट हो गए और वाइल्ड वाटर बफेलो, ये सब आपके एनिमल्स रहेंगे, जिसकी वजह से काजीरंगा नेशनल पार्क को जाना जाता है, फेमस रहता है। अगला क्वेश्चन है फिर हमारा, what is the tallest waterfall in the world? तो विश्व का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है उसका क्या नाम है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एंजल फॉल्स। तो एंजल फॉल्स दुनिया के सबसे बड़े वाटरफॉल्स हो जाएंगे। अगर एंजल फॉल की बात करी जाए तो ये आपकी वेनेजुएला जो कंट्री है वहां का एक फॉल रहेगा, वहां पे लोकेटेड है, जिसकी टोटल हाइट है 979 मीटर्स की, जो कि इसको दुनिया का सबसे टॉलेस्ट वाटरफॉल बनाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसमें काफी सारे लोग जो है विक्टोरिया फॉल और नाइजीरिया फॉल जो है, नाइग्रा फॉल जो है, इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें आपका एंजल फॉल जो है ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा, जो कि आपका एक फॉल है, वाटरफॉल रहेगा वेनेजुएला कंट्री में।
Which is the largest country in South America? तो दक्षिण अमेरिका का जो सबसे बड़ा देश है उसका क्या नाम है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर ब्राजील हो जाएगा। ब्राजील जो देश रहेगा, ये जो लार्जेस्ट कंट्री है ये आपकी साउथ अमेरिका की। अब अगर ब्राजील की बात करी जाए तो ये साउथ अमेरिका की और लैटिन अमेरिका की दोनों की लार्जेस्ट कंट्री हो जाएगी और इसका टोटल एरिया जो है वो अप्रोक्सीमेटली 3.3 मिलियन स्क्वायर माइल्स का रहेगा। मतलब इंडिया से भी साइज में बड़ी रहेगी आपकी Brazil country. Which Indian state is the home to the Sundarbans, the largest mangrove forest in the world? तो कौन सा भारतीय राज्य रहेगा जो कि सुंदरबन का घर है, जो दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर वेस्ट बंगाल हो जाएगा। इस क्वेश्चन को हम काफी बार कवर कर चुके हैं और जो सुंदरबन मैंग्रोव फॉरेस्ट है उसका काफी सारा पार्ट रहेगा जो कि एक तो वेस्ट बंगाल में आता है और काफी सारा पार्ट, पार्ट जो है उसका वो बांग्लादेश कंट्री में भी आता है। तो इसमें बांग्लादेश अगर आपसे कंट्री में पूछा जाता है तो बांग्लादेश में इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अब अगर यहाँ पे बात करी जाए सुंदरबन की तो ये एक मैंग्रोव फॉरेस्ट रहेगा और ये लोकेटेड है रिवर्स के डेल्टा पे। कौन कौन सी रिवर्स के? तो गंगा रिवर, ब्रह्मपुत्र रिवर और मेघना रिवर के डेल्टा पे लोकेटेड है आपका सुंदरबन मैंग्रोव फॉरेस्ट। और ये होम रहेगा आपका काफी सारे वाइल्ड लाइफ एनिमल्स, जिसमें आपका बंगाल टाइगर, क्रोकोडाइल और काफी सारी स्पीशीज रहेंगी आपकी बर्ड्स की और फिशेज की, ये आपकी शामिल रहेंगी, जिनके लिए जाना जाता है आपका सुंदरबन मैंग्रोव फॉरेस्ट को। Which of the following is the smallest continent in the world? तो निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया एक कॉन्टिनेंट रहेगा जो कि सबसे छोटा कॉन्टिनेंट आपका माना जाता है। इसको ओशियाना के नाम से भी जाना जाता है, एग्जाम्स में आपको ओशियाना भी मिल जाता है, तो वही आपका करेक्ट आंसर होगा, वही आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया जो है ये आपका स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है इन दी वर्ल्ड, जिसका टोटल अप्रोक्सीमेट एरिया है 7.7 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का। इसको दुनिया का सिक्स्थ नंबर का सबसे बड़ी कंट्री हो जाएगी आपकी ऑस्ट्रेलिया। ये भी आपको ध्यान रखना है, वर्ल्ड की सिक्स्थ नंबर की कंट्री है ऑस्ट्रेलिया एरिया में। उसके बाद सेवेंथ नंबर की कौन सी आती है? तो सेवेंथ नंबर की इंडिया हो जाएगी। इंडिया से बड़ा रहेगा आपका ऑस्ट्रेलिया देश। Which river flows through the city of Varanasi considered a holy site by Hindus? तो हिंदुओं द्वारा पवित्र स्थान माने जाने वाली वाराणसी शहर से कौन सी नदी बहती है? तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर है वो गंगा रिवर हो जाएगा। गंगा रिवर एक बहुत ही फेमस और एक बहुत ही ज्यादा होली रिवर रहेगी इंडिया की, जो कि हिंदू है। हिंदूज जो आपका रिलीजन रहेगा उनके लोग जो है उस उनकी काफी ज्यादा मान्यता रहती है गंगा रिवर को, माता की तरह माना जाता है गंगा रिवर को हिंदूज के द्वारा। तो वाराणसी जो रिवर है, जो वाराणसी हमारी सिटी है, जो कि किससे रिलेटेड है, वाराणसी हो गया, काशी विश्वनाथ हो गई या फिर बनारस, इन तीनों के नाम से एक ही एक, एक ही सिटी रहेगी आपकी ये, जिसको वाराणसी बोलते हैं हम। तो ये जो महादेव रहेंगे, महाकाल रहेंगे, उनसे संबंधित आपकी सिटी हो जाती है। और जो गंगा रिवर है वो आपकी फ्लो करती है वाराणसी में। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वाराणसी सिटी जो है कौन सी रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, तो गंगा रिवर उसमें आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगर यहाँ पे कुछ डिटेल की बात करें तो वाराणसी जो सिटी है ये आपकी उत्तर प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है, जो कि गंगा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है, जिसको होली साइट बोला जाता है हिंदूज के द्वारा। और इसको जाना जाता है, जो वाराणसी जगह है इसको जाना जाता है टेम्पल्स के लिए और घाट्स के लिए। यहाँ पे काफ़ी सारे फेमस घाट्स रहेंगे, अलग-अलग घाट्स रहेंगे, मणिकर्णिका घाट रहेगा आपका, अलग-अलग टाइप के घाट रहते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिया की हिस्ट्री से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दी अगला क्वेश्चन है हमारा, the Tropic of Cancer passes through which of the following country. तो कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस देश में, देश, देश से होकर गुजरती है? तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर है वो आप सबको पता है इंडिया हो जाएगा, क्योंकि इंडिया में टोटल हमारी आठ स्टेट्स, एट स्टेट्स हो जाएंगी इंडियन स्टेट्स, जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है। तो इंडिया इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ पे बात करी जाए कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एक लैटिट्यूड लाइन रहेगी जो कि पास करती है काफी सारी कंट्रीज से, जिसमें इंडिया, मैक्सिको, इजिप्ट और सऊदी अरेबिया शामिल है। ये आपका अप्रोक्सीमेटली लोकेटेड रहेगा 23.5 डिग्री नॉर्थ पे इक्वेटर से। जो इक्वेटर है उससे अपर साइड 23.5 डिग्री नॉर्थ की साइड आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो मिल जाएगा। इक्वेटर जो होता है इस पे क्या होता है, जीरो डिग्री होता है, जीरो डिग्री नॉर्थ साउथ होता है इक्वेटर पे। तो उससे 23.5 डिग्री नॉर्थ में आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन पास होगी जो कि इंडिया से पास होके गुजरती है। Which Indian state is the largest producer of tea? तो कौन सा भारतीय राज्य है जो कि चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो या तो उसमें हमारा आसाम स्टेट करेक्ट आंसर हो जाएगा। आसाम की बात करी जाए तो ये लार्जेस्ट टी प्रोड्यूसिंग स्टेट है इंडिया की, और इसको हाई क्वालिटी की जो ब्लैक टी होती है, ब्लैक टी भी काफी ज्यादा फेमस रहती है आपकी आसाम की। और अगर बात करी जाए जो स्टेट है हमारी, काफ़ी सारी यहाँ पे ई स्टेट और प्लांटेशंस की जो कंपनीज हैं वो आपको मिल जाएंगी, और जो काफ़ी बड़ा एक कंट्रीब्यूशन करती हैं आसाम की इकोनॉमी में भी, क्योंकि आसाम का एक काफ़ी बड़ा जो प्रोडक्शन है वो होता है टी से रिलेटेड। तो इसमें जो टी रहेगा आपका, जो चाय रहेगी, उसका काफ़ी बड़ा योगदान है एक आपका स्टेट इकोनॉमी में आसाम की। Which of the following is the largest desert in the world? तो निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर सहारा डेजर्ट हो जाएगा। सहारा डेजर्ट दुनिया का, विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट हो जाएगा। अगर सहारा डेजर्ट की बात करी जाए तो ये नॉर्थ अफ्रीका में लोकेटेड है, जो कि कवर करता है अप्रोक्सीमेटली 3.6 मिलियन स्क्वायर माइल्स को, एरिया को। ये दुनिया का सबसे हॉट डेजर्ट भी रहेगा, जिसमें टेम्परेचर जो रिकॉर्ड किया गया है वो 136 डिग्री फ़ारेनहाइट किया गया है, जो कि रहेगा 57.8 डिग्री सेल्सियस। तो ये आपका हॉटेस्ट डेजर्ट भी है दुनिया का।
Which is the oldest oil refinery in India? तो भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी कौन सी है? अगर आपने पुराने पार्ट्स देखे होंगे हमारी सीरीज के तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा, काफी बार हम कवर कर चुके हैं। दिग्बोई रिफाइनरी इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दिग्बोई रिफाइनरी जो कि कहाँ पे है? आसाम में। ये आपकी ओल्डेस्ट ऑयल रिफाइनरी है इंडिया की। तो दिग्बोई रिफाइनरी जो है ये आपकी आसाम में लोकेटेड है, ओल्डेस्ट ऑयल रिफाइनरी है इंडिया की, जिसको स्टैब्लिश कब किया गया? तो 1901, 1901 में स्टैब्लिश किया गया था, स्थापित किया गया था इंडिया की सबसे पुरानी रिफाइनरी दिग्बोई रिफाइनरी को, जिसको कि जो प्रोडक्शन है हाई क्वालिटी के क्रूड ऑयल के लिए इसको जाना जाता है, जिससे क्या बनाया जाता है तो जिससे हम गैस, गैसोलीन, डीजल और अदर टाइप के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं उनको हम बनाते हैं, उनको मैन्युफैक्चर करते हैं। किससे? High high quality crude oil से, जो कि दिग्बोई रिफाइनरी से निकलता है। Which of the following is the largest fresh water lake in the world by volume? तो वॉल्यूम में मतलब आयतन की दृष्टि से विश्व की जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वो निम्नलिखित में से कौन सी रहेगी? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आपका लेक बैकल हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का डीपेस्ट लेक कौन सा है तो उसमें भी आपका लेक बैकल ही करेक्ट आंसर होगा, और ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक रहेगा। अगर इसकी लेक की बात करी जाए तो ये रशिया जो हमारी कंट्री है वहां पे लोकेटेड है, दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है वॉल्यूम में, जो कि कंटेन करता है, जिसमें करीब करीब 20% जो दुनिया का अनफ्रोजन फ्रेश वाटर है वो आपका रहेगा। दुनिया का मतलब 20% जो अनफ्रोजन वाटर है वो आपका कहां पे है, वो आपका बैकल लेक में ही सिचुएटेड रहेगा। ओल्डेस्ट लेक भी माना जाता है इसको, ओल्डेस्ट जो लेक है पूरी दुनिया के उनमें इसको गिना जाता है, और ये करीब करीब काफी पुराना रहेगा, 25 मिलियन साल पुराना इस लेक को एस्टिमेट मतलब एक अप्रोक्सीमेटली माना जाता है। Which is the largest river island in the world? तो विश्व का सबसे बड़ा जो नदी द्वीप है वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा हमारा मजूली आइलैंड। इंडिया का ही है इसलिए एग्जाम में पूछा भी जाता है। तो मजूली आइलैंड जो है ये ब्रह्मपुत्र रिवर पे आपका लोकेटेड है आसाम स्टेट में। ब्रह्मपुत्र रिवर सिर्फ दो स्टेट्स में फ्लो करती है इंडिया की, एक आसाम स्टेट में और एक अरुणाचल प्रदेश स्टेट में। ये लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है दुनिया का, जो कि कितने एरिया में फैला हुआ है तो 880 स्क्वायर किलोमीटर, 880 स्क्वायर किलोमीटर में आपका मजूली आइलैंड जो है ये आपका फैला हुआ है। The Great Barrier Reef is located in which country? तो ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है? ये पीछे आपका 2021 के या 22 में आपका काफी ज्यादा फेमस भी रहा था, क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी गए थे इससे। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर ऑस्ट्रेलिया आपका हो जाएगा। द ग्रेट बैरियर रीफ आपका कहां लोकेटेड है? ऑस्ट्रेलिया देश में।
जो कि दुनिया का largest coral reef reef system रहेगा और ये आपका ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट में आता है, जो कि करीब 1400 माइल के एरिया में फैला हुआ है, जिसमें डाइवर्स रेंज आपको मिलती है मरीन लाइफ की, जिसमें आपकी 1500 से ज़्यादा स्पेशीज हैं फिश की, 30 से ज़्यादा, 30 से ज़्यादा आपको स्पेशीज मिलेंगी वेल्स की और डॉल्फिन्स की। तो ये काफ़ी फेमस रहता है आपका और ये दुनिया का लार्जेस्ट कोरल रीफ सिस्टम भी आपका हो जाएगा। Which is the longest national highway in India? तो भारत का जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो कौन सा है? तो वो है आपका N H forty four. National highway 44 India का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे है। ये कहां से कहां को कनेक्ट करता है? तो पहले इसको एक बार जान लेते हैं कि एन एच फोर्टी फोर जो है इसको नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के नाम से भी जाना जाता है, जो कि लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है इंडिया का, जो कि कितने एरिया को कवर करता है? तो 3745 किलोमीटर के एरिया में आपका बना हुआ है नेशनल हाईवे 44, जो कि श्रीनगर, जो कि रहेगा जम्मू कश्मीर में, वहां से लेके कन्याकुमारी तमिलनाडु तक आपका कनेक्टेड है। मतलब श्रीनगर को कन्याकुमारी से कौन सा हाईवे जोड़ता है तो वो एन एच फोर्टी फोर आपका हो जाएगा। और ये कुछ मेजर सिटीज से भी हमारा पास होता है, जो कि है आपकी दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु। तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। The Amazon river flows through which of the following countries? तो अमेज़न जो नदी है निम्नलिखित में से किस देश से होकर गुजरती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर आपका ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। तीनों कंट्रीज में फ्लो करती है अमेज़न रिवर, जो कि रहेगी ब्राजील में, कोलंबिया में और पेरू में, तीनों कंट्रीज में फ्लो करती है। अगर अमेज़न रिवर की बात करी जाए तो लार्जेस्ट रिवर है दुनिया की वॉल्यूम में, और ये फ्लो करती है काफी सारी कंट्रीज में, साउथ अमेरिका में, जिसमें ब्राजील, कोलंबिया और पेरू आपके शामिल रहेंगे। Which is the longest river in South India? तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो है गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये इंडिया की साउथ में सबसे बड़ी फ्लो होने वाली आपकी रिवर हो जाएगी। जो गोदावरी रिवर है लॉन्गेस्ट साउथ, साउथ की रिवर रहेगी और ये टोटल 1465 किलोमीटर के एरिया में फ्लो करती है। कहां से ओरिजिनेट होती है? तो ये वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट होती है। इंडिया की कुछ स्टेट्स में फ्लो करती है, जिसमें महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश शामिल है, और ये आपके एंड हो जाती है, मर्ज होती है बे ऑफ बंगाल में। The Dead Sea is located between which two countries? तो मृत सागर किस, किन दो देशों के बीच स्थित है? तो इसमें हमारा correct answer Jordan and Israel हो जाएगा। जॉर्डन और इजराइल जो दो कंट्रीज हैं इनके बीच में आपका लोकेटेड है डेड सी। अगर डेड सी की बात करी जाए तो ये एक सॉल्ट वाटर लेक है जो कि जॉर्डन और इजराइल के बीच में लोकेटेड है, और ये जो है एक सॉल्टी बॉडी रहेगी दुनिया की जो बड़ी बॉडीज हैं उनमें इसको गिना जाता है, और ये एक थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज की वजह से इसको, इसमें हाई जो मिनरल कंटेंट है वो प्रोवाइड कराया जाता है, वो आपको मिलता है।
What is the length of the Indian coast line? तो भारतीय समुद्री तट की जो सीमा है उसकी लंबाई कितनी है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर 7516 किलोमीटर हो जाएगा। टोटल जो इंडिया का कोस्टल एरिया है वो 7516 किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। अगर आपसे बाउंड्री पूछी जाती है इंडिया की तो वो है 15,000 किलोमीटर के अराउंड, तो ये आपको ध्यान रखना है। Which of the following is the highest plateau in the world? तो निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे ऊंचा पठार है? तो उसमें आपका तिब्बतन प्लेटू करेक्ट आंसर हो जाएगा। कल की वीडियो में हमने कवर किया था। अगर आपसे इंडिया का पूछा जाए तो उसमें आपका डेक्कन प्लेटू करेक्ट आंसर हो जाता है, इंडिया का डेक्कन प्लेटू और वर्ल्ड का तिब्बतन प्लेटू। ये जो है 14,800 फीट का रहेगा। रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी इसको बोला जाता है। इसमें यांगसे और येलो रिवर, ये दो जो रिवर हैं चाइना की, ये भी आपकी फ्लो करती हैं। अब यहाँ पे पीछे हमने यांगसे रिवर देखी तो यांगसे रिवर का ही क्वेश्चन आ गया कि the Yangtze river is located in which country. तो यांगसे जो नदी है ये ये किस देश में आपकी स्थित है? तो अभी हमने एक चाइना कवर कर लिया था, ये चाइना में आपकी एक रिवर हो जाएगी। जो यांगसे रिवर है ये लॉन्गेस्ट रिवर है एशिया की, मतलब चाइना की लॉन्गेस्ट रिवर है यांगसे रिवर, और एशिया की भी लॉन्गेस्ट रिवर आपकी हो जाएगी और दुनिया की सबसे लंबी रिवर हो जाएगी जो कि सेम कंट्री में स्टार्ट होती है और सेम कंट्री में ही एंड होती है, तो वो आपकी यांगसे रिवर ही रहेगी। और तीसरे नंबर की सबसे बड़ी रिवर है दुनिया की जो कि 3900 माइल्स में फैली हुई है। चाइना जो है इसका एक इंपॉर्टेंट सोर्स रहेगा चाइना का वाटर और ट्रांसपोर्ट में चाइना के अंदर। Which is the longest river bridge in India? तो भारत का जो सबसे लंबा नदी पुल है वो कौन सा है? तो ये तो बेसिक क्वेश्चन है, आपका आंसर हो जाएगा भूपेन, भूपेन हजारिका सेतु। भूपेन हजारिका सेतु को और किस नाम से जाना जाता है? तो भूपेन हजारिका सेतु को हम धोला सादिया ब्रिज के नाम से भी जानते हैं, जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर पे आसाम पे सिचुएटेड है, जो कि गुवाहाटी और नॉर्थ गुवाहाटी को कनेक्ट करता है। ये लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज है इंडिया का। कितने एरिया में है? तो 9.15 किलोमीटर का ये आपका ब्रिज हो जाएगा। This city of Venice is located in which country? तो वेनिस शहर किस देश में आपका स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर इटली हो जाएगा। Which Indian state has the highest peak? तो भारत के किस राज्य में सबसे ऊंची चोटी है? तो वो हमारी सिक्किम में हो जाएगी। सिक्किम में सबसे ऊंची चोटी है इंडिया की, जो कि दुनिया की तीसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी है, सिक्किम में रहेगी। हाईएस्ट पीक है इंडिया की, जिसका नाम है माउंट कंचनजंगा, जो जिसकी हाइट है टोटल 8586 मीटर्स की। पहले नंबर पे माउंट एवरेस्ट रहेगी सबसे ऊंची दुनिया में, दूसरे नंबर पे के टू और तीसरे नंबर पे कंचनजंगा।
The Andes mountains are located in which continent? तो एंडीज पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? इस क्वेश्चन को हमने क्यों डाला है, अभी हम इसकी बात करेंगे। पहले ये देख लेते हैं कि कहाँ पे लोकेटेड है। तो ये हमारा साउथ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है वहां पे आपका लोकेटेड है एंडीज माउंटेन। अब एंडीज जो माउंटेन्स हैं ये आपकी लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंजेस हैं दुनिया की, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपसे पूछा जाता है लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंजेस कौन सी हैं दुनिया की, तो एंडीज माउंटेन इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये आपकी कहाँ पे है, तो हमने आपको बता दिया वेस्टर्न कोस्ट साउथ अमेरिका का जो कॉन्टिनेंट है उसमें ये आपकी रन करती है। Which Indian city is known as the Silicon Valley of India? तो किस भारतीय शहर को भारत की सिलिकॉन वैली के रूप में जाना जाता है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर बेंगलुरु हो जाएगा, जो कि कैपिटल है कर्नाटका की। जो बेंगलुरु है जो कि कैपिटल है कर्नाटका की, इसको सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ इसको आईटी कैपिटल ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये हब है इंडिया के टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री का, जहां पे काफी सारी मल्टीनेशनल कंपनीज और स्टार्टअप, स्टार्टअप्स के आपको ऑफिस मिल जाएंगे। अ, इसीलिए सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोला जाता है बेंगलुरु को, अ, कर्नाटका की जो कि कैपिटल है। The Victoria Falls are located on the border between which two countries? तो विक्टोरिया जो जलप्रपात है ये किन दो देशों के बीच की सीमा पर स्थित है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, अ, जाम्बिया और जिम्बाब्वे। जाम्बिया और जो जिम्बाब्वे कंट्री है इन दोनों के बॉर्डर पे आपका सिचुएटेड है विक्टोरिया फॉल। जो विक्टोरिया फॉल है ये एक वाटरफॉल है जो कि आपका जम्बेजी रिवर पे सिचुएटेड है और ये आपका जाम्बिया और जिम्बाब्वे जो कि साउथ सदर्न अफ्रीका की कंट्रीज हैं उनका उनके बॉर्डर पे आपका लोकेटेड है। लार्जेस्ट और ये लार्जेस्ट वाटरफॉल्स में दुनिया के इसको गिना जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा popular tourist destination, tourist attraction भी आपका रहेगा। Which Indian state is known as the pink city? तो किस भारतीय राज्य को, अ, गुलाबी शहर के रूप में भी जाना जाता है? तो ये तो बेसिक क्वेश्चन है, जयपुर इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, अ, जो कि आपका राजस्थान में। The pyramids of Giza are located in which country? तो गीजा के जो पिरामिड है ये किस देश में स्थित है? तो ये आपके हो जाएंगे इजिप्ट कंट्री में। इजिप्ट जो कंट्री है उसको पिरामिड्स के लिए ही जाना जाता है। तो पिरामिड्स ऑफ गीजा जो है एक ग्रुप है, अ, पिरामिड्स का, जो कि आपका आउटस्कर्ट जो कायरो जगह है इजिप्ट में वहां पे लोकेटेड है और ये एक मोस्ट आइकॉनिक लैंडमार्क भी है जो एंशिएंट इजिप्ट का। और ये माना जाता है, अ, कि ये जो बना हुआ है ये टॉम्ब रहेंगे आपके, अ, फेरोज के। फेरोज जो है उनके टॉम्ब रहे, उनके टॉम्ब है, अ, जो ये आपके इजिप्ट में, अ, पिरामिड्स ऑफ गीजा के नाम से जिनको जाना जाता है। What is the currency of Japan? तो जापान जो देश है उसकी मुद्रा क्या है? तो उसमें हमारा करेक्ट आंसर येन हो जाएगा। येन आपकी करेंसी हो जाएगी जापान देश की।
जो येन है ये करेंसी है जापान कंट्री की, इसको डिनोट कौन से सिंबल के द्वारा किया जाता है? तो ये आपका सिंबल हो जाएगा वाई शेप में, जो कि यान जो करेंसी है जापान की उसको डिनोट करता है। ये तीसरे नंबर की सबसे ज्यादा ट्रेड करने वाली करेंसी है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में, यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर और यूरो के बाद। पहले नंबर पे आता है यूनाइटेड स्टेट्स का डॉलर, दूसरे नंबर पे यूरो और तीसरे नंबर पे जापान का येन। अब यहाँ पे दो हमारे क्विज के क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो हमारा पहला क्विज का क्वेश्चन, टेस्ट का क्वेश्चन है आपका, what is the largest ocean in the world? तो विश्व का जो सबसे बड़ा महासागर है वो कौन सा है? तो गिवन ऑप्शंस में से आपका जो भी करेक्ट आंसर है आप उसको कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कर दें। जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो है, which river flows through the city of Varanasi considered a holy site by Hindus? तो हिंदुओं द्वारा पवित्र स्थान माने जाने वाला वाराणसी शहर कौन सी नदी पर स्थित है? तो ये क्वेश्चन हमने आपको स्टार्टिंग में जब कवर किया था जब ही बताया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है वाराणसी शहर, ये आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।